दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं pm kisan samman nidhi योजना का। अगर आप अपना स्टेटस चेक करना चाहते हैं कि आपका कितना किस्त आ चुका है और कितना किस्त अभी बाकी है, और अगर मान लीजिए जो इस समय तेरहवां किस्त का पैसा आया है, अगर आप ये चेक करना चाहते हैं कि आपका आया है या नहीं आया है, या अगर मान लीजिए आपका छठवां किस्त, आठवां किस्त, सातवां किस्त जो भी आने वाला है, आप अपना चेक करना चाहते हैं कि आपका पैसा आया है या नहीं आया है, या अगर मान लीजिए आप अपना स्टेटस देखना चाहते हैं तो कैसे देख सकते हैं, इस video में आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। और यहाँ पर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जब भी आप pm kisan samman nidhi योजना का स्टेटस चेक करने जाते होंगे तो वहां पर आप दो ऑप्शन मांगता है, पहले तीन ऑप्शन मांगता था, आधार नंबर, MOBILE नंबर और अकाउंट नंबर। लेकिन फ्रेंड अब आधार नंबर, अकाउंट नंबर का ऑप्शन हटा दिया है। अब आप अपने MOBILE नंबर से चेक कर सकते हैं या आप अपने registration number से चेक कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड वहीं पर बहुत सारे लोगों को MOBILE नंबर पता ही नहीं है कि कौन सा MOBILE नंबर हम दिए हैं, और उसके बाद फ्रेंड registration number भी नहीं है। तो बहुत सारे किसान ऐसे हैं जिनके पास ना ही MOBILE नंबर है ना ही registration number है। तो फ्रेंड अगर मान लीजिए आपको MOBILE नंबर भी पता नहीं है और registration number नहीं पता है, तो आप कैसे registration number अपना निकाल सकते हैं, आप अपना स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं, चलिए मैं आपको बताता हूं। तो यहाँ पर registration number निकालने के लिए देख सकते हैं नो your registration number, इस पर आपको क्लिक करना होगा। और क्लिक करने के बाद फ्रेंड मैं आपको बताऊंगा कि बिना otp के, बिना किसी झंझट के आप अपना registration number निकाल सकते हैं और आप अपना स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं लिख रहा है नो your registration number और यहाँ पर बोल रहा है कि MOBILE नंबर। तो फ्रेंड आप ये बोलेंगे कि यहाँ पर MOBILE नंबर पूछ रहा है तो हमें MOBILE नंबर पता ही नहीं है कि कौन सा MOBILE नंबर डालें। तो फ्रेंड आप लोगों को पता होगा कि जब केवाईसी हो रहा था तो वहां पर MOBILE नंबर मांगा जा रहा था। तो जो MOBILE नंबर आप वहां पर दिए थे pm kisan samman nidhi योजना का केवाईसी करवाते समय, वही वाला MOBILE नंबर यहाँ पर डाल करके और ये जो कैप्चा है, कैप्चा डाल के गेट MOBILE otp पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो फ्रेंड यहाँ पर बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन आएगा कि वो MOBILE नंबर जो है वो हमारे पास नहीं है, किसी और के पास है, या वो सिम टूट गया है, गिर गया, चोरी हो गया है। तो यहाँ पर आपको otp डालने की जरूरत नहीं है, केवल आप MOBILE नंबर डाल के कैप्चा डाल के गेट MOBILE otp पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे मैं जल्दी से डाल के आपको दिखा दे रहा हूँ। गेट MOBILE otp पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और यहाँ पे लिख रहा है otp has sent at registered mobile number. तो देख सकते हैं हमारे पास MOBILE नंबर है तो हमारे पर otp आ चुका है, लेकिन हम यहाँ पे otp आपके सामने यहाँ पे देख सकते हैं लिखा एंटर otp, तो यहाँ पे otp नहीं डालूंगा, सीधे डायरेक्ट आपको गेट डिटेल पे क्लिक कर देना होगा बिना otp डाले। तो गेट डिटेल पे मैंने क्लिक कर दिया और क्लिक करते ही देख सकते हैं registration number and name यहाँ पे आ चुका। देख सकते हैं यहाँ पे नेम आ चुका और ये registration number है। तो इस registration number को आपको कॉपी कर लेना होगा। तो यहाँ पे मैंने कॉपी कर लिया और कॉपी करने के बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना होगा और बैक आने के बाद आपको फिर से बेनिफिशियरी स्टेटस पे आपको क्लिक करना होगा। बेनिफिशियरी स्टेटस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहेगा MOBILE नंबर, तो आपको सेलेक्ट करना होगा registration number. तो इस पे आपको क्लिक कर देना होगा registration number पे और यहाँ पे आपको और जो registration number आप कॉपी किए थे यहाँ पे पेस्ट करके और ये जो कैप्चा है कैप्चा डाल के गेट डिटेल पर क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे मैं जल्दी से यहाँ पे registration number captcha डाल के गेट डिटेल पे क्लिक कर दे रहा हूँ। गेट डिटेल पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं बेनिफिशियरी स्टेटस और यहाँ पे आपका नेम आ जाएगा, MOBILE नंबर का लास्ट का फोर डिजिट आपका यहाँ पे आ जाएगा। इस चार अंक से आप पता लगा सकते हैं कि pm kisan samman nidhi योजना के ऑनलाइन करते समय हम कौन सा MOBILE नंबर दिए थे। और अगर आपको ये MOBILE नंबर याद भी आ जाता है तो उस MOBILE नंबर से भी आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं, आपको registration number की जरूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे स्टेट और डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपका registration number भी यहाँ पे आ जाएगा और इसे मैं हाइड करके रखा हूँ सिक्योरिटी रीजन की वजह से। उसके बाद यहाँ पे एड्रेस आपका पूरा डिटेल आ जाएगा और यहाँ पे पेमेंट मोड, आधार और जितने भी किस्त आपका आया रहेगा वो सारे किस्त यहाँ पे दिखा देगा। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास ना ही MOBILE नंबर है ना ही registration number है तो आप किस तरह से registration number निकाल सकते हैं बिना otp के और किस तरह से अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं, इस video में मैंने आपको पूरा डिटेल में बता दिया हूं। तो फ्रेंड अगर इस video से आपको थोड़ी भी हेल्प हुई होगी तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।